Hello and welcome to Global Academy. आज है 26 मई 2020। देखते हैं आज के तमाम Current Affairs और इनसे रिलेटेड जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होंगे वो हम डिस्कस करेंगे। अगर आपको इस वीडियो की PDF चाहिए होगी तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ से आप इसकी PDF डाउनलोड कर सकते हैं। So let's begin with the first question. Which district recently launched the Tatpar programme? कौन से ज़िले ने हाल ही में तत्पार कार्यक्रम शुरू किया? तो ये रांची डिस्ट्रिक्ट ने शुरू किया तत्पार प्रोग्राम। ये तत्पार प्रोग्राम एक्चुअली क्या है ये देखते हैं पहले। तत्पार प्रोग्राम ये माइग्रेंट वर्कर्स के लिए ये एक प्रोग्राम है। एक्चुअली आज लॉकडाउन की वजह से लोग एक जगह से जहाँ पर ये माइग्रेंट वर्कर्स हैं वो अपने नेटिव प्लेसेस पर बाई फुट इस वक्त जा रहे हैं, टायरसम ट्रैवल बाई फुट, यानी पैदल जा जा रहे हैं अपने अपने घरों को, तो उससे उनको काफ़ी परेशानी हो रही है। तो उनके लिए रांची डिस्ट्रिक्ट ने बस सर्विसेज बस सर्विसेज लॉन्च की हैं, तो ताकि वो पैदल जाने के बजाय वो अपने नेटिव प्लेसेस पर बसेस के ऊपर जाएं। तो ये शुरू की है रांची डिस्ट्रिक्ट ने और इसी प्रोग्राम को तत्पर प्रोग्राम कहा गया है। It is launch to help the migrant workers to get back to their native places on bus instead of tiresome travel by foot. तो उसके अलावा जो यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन है उनने एक नंबर भी लॉन्च किया है 1950। इस नंबर पर वो कॉल करके उनके लिए बसेस की जो अरेंजमेंट वगैरह है वो हो पाएगी, वहाँ कॉल कर सकते हैं और बाद में उनको उसकी वो उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाएगा। तो ये झारखंड डिस्ट्रिक्ट में ये प्रोग्राम, झारखंड स्टेट में ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया है रांची डिस्ट्रिक्ट में। रांची डिस्ट्रिक्ट ये झारखंड के अंदर है। तो झारखंड से रिलेटेड कुछ और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। ये है इंडिया का मैप, यहाँ पर है ये झारखंड। यहाँ के चीफ मिनिस्टर यहाँ हेमंत सोरेन, गवर्नर है यहाँ के द्रौपदी मुर्मू और कैपिटल है यहाँ की Ranchi. Next question, with whom did Ircon International Limited Ircon has signed a memorandum of understanding to explore opportunities for joint development of railways and other infrastructure projects in Asia, Africa and Latin America? किसके साथ इरकॉन इंटरनेशनल लिमिटेड ने एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका में रेलवे और अन्य बुनियादी ढांचा परियोजनाओं के संयुक्त विकास के अवसरों का पता लगाने के लिए एक समझौता ज्ञापन मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर हस्ताक्षर किया है? तो ये आरजेड इंटरनेशनल ने इरकॉन के साथ साइन किया है to explore various opportunities for joint development of railways, तो railways and other infrastructure projects in Asia. तो ये इन्होंने आपस में मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है ताकि वो एक्सप्लोर कर सकते हैं कर सकें अपॉर्चुनिटीज़ इन वेरियस प्लेसेस पर, जैसे एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका में। तो देखते हैं ये इरकॉन और आर जेड डी इंटरनेशनल से रिलेटेड कुछ और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन गेन करते हैं। इरकॉन इनका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में, चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर है इसके S K Chaudhary. R Z international ये एक रशियन कंपनी है, हेडक्वार्टर इनका मॉस्को रशिया में, और डायरेक्टर जनरल इसके Sergey Stoliarov. Next question, when was Rajiv Gandhi's death anniversary observed? हाल ही में राजीव गांधी की पुण्यतिथि कब मनाई गई? तो ये मनाई गई ट्वेंटी फर्स्ट मई को। तो ट्वेंटी फर्स्ट मई 1991 को राजीव गांधी जो कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर हैं, former prime minister of India, इनको असैसिनेट किया गया था। Former prime minister Rajiv Gandhi twenty ninth death anniversary was observed on twenty first May twenty twenty. और इसी दिन Liberation Tigers of Tamil Eelam L T T E के लोगों ने इनको आ, मारा था एक सुसाइड बमर की हेल्प से, जिस वक्त वो एक रैली को संबोधित कर रहे थे श्रीपुरम बंदूर तमिलनाडु में, वहाँ एक रैली से वो खिताब कर रहे थे और वहीं एल टी टी ने एक सुसाइड बमर का इस्तेमाल करके उनको मार दिया। और ये हुआ था ट्वेंटी फर्स्ट मई 1921 में। तो उनके उसके अलावा राजीव गांधी के बारे में एक और इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये है कि he was the youngest prime minister at the age of forty. तो वो चालीस साल की उम्र में सबसे छोटे और यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर बने। Next question, who has recently started the Sukoon programme? हाल ही में सुकून कार्यक्रम किसने शुरू किया? तो ये J and K D I P R ने सुकून प्रोग्राम शुरू किया है। Jammu and Kashmir the department of information and public relation D I P R, इन्होंने ये सुकून प्रोग्राम अभी हाल ही में लॉन्च किया है to overcome the stress in जो अभी स्ट्रेस लोगों के अंदर पैदा हो गया है उससे ओवरकम करने के लिए, लॉकडाउन की वजह से उसे ओवरकम करने के लिए ये प्रोग्राम शुरू किया गया है। ये एक प्रोग्राम है जो कि टीवी पे टेलीकास्ट किया जाएगा। The Sukoon programme it will be telecasted on Doordarshan Koshur channel on every Tuesday at nine P M. तो हर नौ बजे ट्यूसडे को इस प्रोग्राम को टेलीकास्ट किया जाएगा दूरदर्शन काशिर के ऊपर, जिसमें कि कुछ साइकेट्रिस्ट, एमिनेंट डॉक्टर्स, साइंटिस्ट वो अपना नॉलेज शेयर करेंगे ताकि लोग और लोगों को ये बताएंगे कि वो अपने माइंड को कैसे कूल रख सकें, how to keep the mind anxiety free and the measures which people can adopt to keep stress level under control, ताकि वो अपना स्ट्रेस लेवल को कंट्रोल कर सकें। उस चीज़ के लिए ये टेलीकास्ट किया जाएगा प्रोग्राम हर ट्यूसडे को। और इसका मेन एम ये है कि इस वक्त जो कोविड नाइन्टीन की वजह से लोग इस वक्त परेशान हैं, स्ट्रेस में हैं, तो उससे बाहर आने के लिए ये प्रोग्राम जो है ये शुरू किया गया है। जम्मू एंड कश्मीर से रिलेटेड कुछ और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, कैपिटल श्रीनगर है, समर कैपिटल, और जम्मू यहाँ की विंटर कैपिटल है। और इस वक्त जो इसके करंट गवर्नर है वो हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। तो और जम्मू एंड कश्मीर इस वक्त यूनियन टेरिटरी है, आपको पता है। Next question, which nation has announced its intention of withdrawing itself from Open Skies Treaty? किस देश ने खुले आसमां संधि से खुद को वापस लेने की घोषणा की है? तो ये यूनाइटेड स्टेट्स ने। यूनाइटेड स्टेट ने अभी 21 मई को ओपन स्काई ट्रीटी से अपने आप को विड्रा करने की घोषणा की है। तो ओपन स्काई ट्रीटीज से रिलेटेड कुछ और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देखते हैं। What is Open Sky Treaty? ये एक ट्रीटी है that was signed on January first two thousand and two, दो हज़ार दो में ये साइन की गई थी। और the treaty has thirty five signatories. उसके अलावा इसके अंदर थर्टी फाइव सिग्नेटरीज हैं including Russia, United States, UK, Germany, France, Canada और स्पेन, पुर्तगाल, इटली एंड ग्रीस। तो थर्टी फाइव कंट्रीज़ इन टोटल, जिनमें ये मेन कंट्रीज़ हैं और इन्होंने ये ओपन स्काईज ट्रीटी साइन की थी। और इस ट्रीटी में क्या है, ये ओपन स्काई ट्रीटी क्या है, इसमें जो है ये ट्रीटी, ये जितने भी सिग्नेटरीज हैं they allows unarmed aerial surveillance of flights, यानी अनआर्म्ड जो फ़्लाइट्स हैं वो जितने भी ये कंट्रीज़ हैं इनकी कंट्रीज़ में पूरी एंटायर टेरिटरी में ये जा सकती हैं, यानी एक दूसरे की कंट्रीज़ में फ़्लाइट्स वगैरह अनआर्म्ड फ़्लाइट्स जा सकती हैं। और इससे ये बेनिफिट होगा कि वो एक दूसरे के अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाएगा इन थर्टी फाइव कंट्रीज़ के अंदर, इसलिए ओपन स्काई ट्रीटीज़ साइन की गई थी। और इसमें यह भी है कि जो भी यहाँ की कंट्रीज़ वो एक दूसरे की मिलिट्री इंफॉर्मेशन भी यहाँ गेन कर सकते हैं। तो ये ट्रीटी इंपॉर्टेंट क्यों है? The open treaty was signed to boost mutual understanding and confidence among the participants, जैसे मैंने पहले ही कहा। उसके अलावा to it will they will gain an opportunity to get relevant information regarding the military forces of other nations. तो एक दूसरे की मिलिट्री फोर्सेस की जो पावर्स हैं उनकी उनसे रिलेटेड इंफॉर्मेशन गेन करने में भी ये इसकी मदद होगी ओपन साइन स्काई ट्रीटी के तहत। तो इस ट्रीटी से जो है अभी हाल ही में यूनाइटेड स्टेट्स ने अपने आप को बाहर निकालने की बात की है कि वो इस ट्रीटी से बाहर आ जाएंगे। तो इसमें जो ट्रीटीज़ हैं, जो थर्टी फर्स्ट फाइव कंट्रीज़ हैं, ये उनके नाम है, आप इनके स्क्रीनशॉट्स ले सकते हैं। उसके अलावा इसमें एक ऐसी भी कंट्री है जिन्होंने इस ट्रीटी के अंदर साइन तो किया है but have never ratified it, और वो है Kyrgyzstan. Kyrgyzstan is the only nation that has signed the Open Sky Treaty but never ratified it. तो ये थी कुछ important information. Next, the treaty of open skies has how many signatories? तो इसमें थर्टी फाइव सिग्नेटरीज हैं, ये मैंने आपको पीछे पीछे क्वेश्चन में भी बताया। Next question, cabinet has approved extension of Pradhan Mantri Vaya Vandana Yojana till when? Cabinet ने प्रधानमंत्री व्यय वंदना योजना के विस्तार को कब तक मंजूरी दी है? तो ये ट्वेंटी मार्च ट्वेंटी थ्री तक इसको एक्सटेंड किया गया है प्रधानमंत्री व्यय वंदना योजना को। तो अब ये ट्वेंटी मार्च ट्वेंटी वन ट्वेंटी थ्री यहाँ तक ये चलेगा till March thirty first two thousand twenty three. और इसका मेन एम क्या, the move is aimed at ensuring old age income securities for senior citizens. जो भी सीनियर सिटीजन्स हैं उनके लिए old age income security gain करने के लिए ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया है। इसमें क्या है कि जो भी सीनियर सिटीजन्स हैं उनको पहले one and half lakh rupees जमा करने हैं, उसके बाद उनको जो है उनको वन थाउजेंड रुपीज़ से टेन थाउजेंड रुपीज़ तक उनको बाद में एज ए पेंशन के रूप में उनको वापस दिया जाएगा। जिस तरीके से वो वहाँ डिपॉजिट करेंगे उस हिसाब से वो एवरेज बना के उनको वो पर मंथ के हिसाब से एक पेंशन वापस दे देंगे। तो ये थी कुछ important information related to this. Next question, which state recently started Didi vehicle service? किस राज्य ने हाल ही में दीदी वाहन सेवा शुरू की है? तो ये की है झुब्बा डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश ने। इन्होंने ये दीदी व्हीकल सर्विस लॉन्च की है। ये एक व्हीकल है, एक गाड़ी है जो कि खाली वुमेंस के लिए है, ताकि वो एक जगह से दूसरी जगह सेफली जा सकें और मेडिकल की किसी भी प्रॉब्लम, कोई मेडिकल इमरजेंसी हो तो वो इस व्हीकल का इजीली यूज़ कर सकते हैं। The vehicle service is completely free for this women. तो ये दीदी व्हीकल सर्विस ये जुब्बा डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश ने लॉन्च किया है। तो मध्य प्रदेश से रिलेटेड कुछ और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, ये है इंडिया का मैप और यहाँ है ये मध्य प्रदेश, ये रेड कलर का। सेटलमेंट हुई थी फर्स्ट नवंबर 1956, कैपिटल यहाँ की भोपाल, गवर्नर यहाँ के लालाजी टंडन, चीफ मिनिस्टर यहाँ के शिवराज सिंह चौहान। यहाँ का फेमस डांस मांच है, मैमल है यहाँ का स्टेट मैमल है स्वैम्प डियर, बर्ड यहाँ का एशियन पैराडाइज फ्लाई कैचर, यहाँ का स्टेट फ्लावर है पैरट ट्री, फ्रूट यहाँ का मैंगोज और ट्री है जो यहाँ का स्टेट ट्री है वो है बनियान ट्री। तो ये थी कुछ important information regarding Madhya Pradesh MP. Next last question, which nation senate has passed a bill to delist Chinese firm from stock exchange? किस देश ने की सेनेट ने स्टॉक एक्सचेंज से चीनी फर्मों को डीलिस्ट करने के लिए एक बिल पारित किया है? तो ये यूनाइटेड स्टेट्स ने किया है। उनने एक बिल पास किया है हाल ही में ट्वेंटी मई ट्वेंटी ट्वेंटी को, जिसमें कि वो चाइनीज़ जितनी फर्म्स हैं उनको डीलिस्ट करेंगे from United States security exchange अगर वो वहाँ के जो रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, उनको फॉलो नहीं करेंगे। If unless they follow US standard of audits and regulations, जो भी वहाँ की यूनाइटेड स्टेट्स सिक्योरिटी एक्सचेंज के जो भी ऑडिट एंड रेगुलेशंस हैं, standard of audit and regulations हैं, अगर वो उनको फॉलो नहीं करेंगे तो उनको वहाँ से डीलिस्ट किया जाएगा। तो यूनाइटेड स्टेट्स से रिलेटेड कुछ और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन, ये है ग्लोब और यहाँ है ये United States of America. United States of America या इनको यूनाइटेड स्टेट्स भी कहा जाता है। It is a country of consisting consisting of fifty states. ये पचास स्टेट्स का बना हुआ है and five major major self governing territories and various possessions. Capital यहाँ की वाशिंगटन डीसी, गवर्नमेंट यहाँ की federal presidential constitutional republic, president यहाँ के डोनाल्ड ट्रंप और वाइस प्रेसिडेंट यहाँ के माइक पेंस। तो स्टूडेंट ये थी तमाम इन्फॉर्मेशन, तमाम Current Affairs आज की डेट की। मुझे उम्मीद आपको पसंद आएंगे। जो भी नए व्यूअर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हर नई आने वाली वीडियो को देखने के लिए नोटिफिकेशन बेल पर भी प्रेस करें और अपने फ्रेंड्स में भी इन तमाम वीडियोस को शेयर करें। Okay, thanks, best of luck and as always God bless you.